पर Miui twelve का जो स्टेबल अपडेट है हमारे इंडिया में काफ़ी लंबे समय से डिले चल रहा है, जिसके चलते बहुत से ऐसे Redmi के डिवाइस है जिसमें Miui twelve का अपडेट देखने के लिए नहीं मिला है अभी भी। यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ Redmi Note six Pro के बारे में, Poco M two Pro के बारे में और दोस्तों यहाँ पर Redmi Note nine के बारे में। तो यहाँ पर इनके लिए Miui twelve का स्टेबल अपडेट अभी तक देखने के लिए नहीं मिला है। तो यहाँ पर अब ये कौन से मंथ में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लगभग एक महीने से Miui twelve का अपडेट डिले चल रहा है। तो फटाफट से छोटी सी वीडियो में एंड तक देख लेना। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ Redmi Note nine, nine Pro, Pro Max के बारे में। तो यहाँ पर Redmi Note nine series के लिए Miui twelve का अपडेट अगस्त एंड तक आ जाना चाहिए था, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। Miui twelve का एक भी अपडेट किसी भी एक यूजर को भी देखने के लिए नहीं मिला, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ये अपडेट लगभग एक मंथ और डिले हो चुका है। अब यहाँ पर Redmi Note nine Pro के लिए Miui twelve का अपडेट कब तक देखने के लिए मिलेगा उस पर मैं आपको पहले भी एक वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बोलना चाहता हूँ सितंबर तक आपको ये अपडेट जरूर देखने के लिए मिल जाएगा आपके Redmi Note nine के सीरीज में। सितंबर एंड तक आपको अपडेट मिलना स्टार्ट हो जाएगा Miui twelve का। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं Poco M two Pro और Redmi Note six Pro के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों इन दोनों डिवाइस के लिए Miui twelve का अपडेट आपको बहुत ही लेट देखने के लिए मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप लोग के लिए अपडेट आपको अगस्त में तो मिलना ही नहीं था, लेकिन आपको सितंबर में जरूर ये अपडेट मिलने वाला था और मिल सकता था दोस्तों, काफी ज्यादा चांसेस थे आपकी डिवाइस में, लेकिन यहाँ पर ये अपडेट डिले हो गए। मैंने जैसे कि कहा है कि एक मंथ ये अपडेट डिले हो चुके हैं। तो यहाँ पर अगर आप लोग के पास Redmi Note six Pro का डिवाइस है, Poco M two Pro का डिवाइस है, तो यहाँ पर आपको Miui twelve का स्टेबल अपडेट अब आपको अक्टूबर में देखने के लिए मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर और एक मंथ लेट ये अपडेट अब आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर Poco M two Pro, Redmi Note six Pro के लिए अक्टूबर एंड तक आप लोग को तो वेट करना ही पड़ेगा, तब तक आपको Miui twelve का स्टेबल अपडेट मिलना स्टार्ट हो सकता है। दोस्तों यहाँ पर Miui twelve का जो स्टेबल अपडेट है काफ़ी लंबे समय से डिले होने के कारण इन डिवाइस के लिए भी अपडेट काफ़ी ज़्यादा लेट हो रहा है। तो यहाँ पर और कोई ऑप्शन नहीं है दोस्तों। बाकी दोस्तों आप Xiaomi के ऊपर है अपडेट कितने समय बाद कितने यूज़र को रिलीज करेगा, लेकिन ये तो उन्हीं के हाथ में, हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग सिर्फ वेट कर सकते हैं दोस्तों। तब तक के लिए क्या करना है, जब भी इसकी मैं वीडियो बनाऊंगा, इसलिए चैनल के साथ बने रहना दोस्तों। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसकी कोई भी नई वीडियो आएगी तो आपको सबसे पहले देखने के लिए मिल जाएगी, इसलिए चैनल के साथ जुड़ जाओ, सब्सक्राइब कर लो। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।